जे महाकाली दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आप से भी का हारदिक स्वागत है महाकाली भगत यानी यूटूब चैनल में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ जिनके अंदर ये गुण होते हैं मातक काली खुद उनको चुनती है भगत बनन के लिए तो दोस्तों बताने से पहले मेरी आप सभी सरी क्वेस्टे अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब टू लाइक शेर कमेंट जरूर कर देना क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसी ऐसी जानकारी मिलने वाली है जो आपको कहीं भी नहीं मिली होंगी तो जल्दी से जल्दी सभी भक्त जो भी नए नए है वो इस चैनल से जुड़ जाएए और यदि आपका कोई भी कोशन हो तो आप कमेंट में मुझसे पूछ ले और आपको कोल पे अगर मुझसे बात करने है तो इस्टागिराम पे मुझे आउडियो कोल जरूर करें ठीक ह समझ रहे हो मतलब की सबसे पहले अपने माबाबों की इज़्यत करना और अपने से बड़े की इज़्यत करना सभी से मिल जुलकर प्यार से रहना जिस व्यक्ति के अंदर ये गुड़ होता है मातकाली स्वयम उसी को चुनती है और दूसरी बात यदि आप लोग पूजपा को महनत के महनत सोच कर कभी नहीं करोगे आप समझोगे कि ये हमारी चाहत है हमारी चोईस है हमारी सरदा है जो कि हम मातकाली की पूजपाट कर रहे हैं और एक बात मैं आपको बताओ मातकाली की पूजपाट हर कोई नहीं करता जिसको मातकाली चाहती है वो ही व्यक्ति मातक काली की अरादना जाप मंतर का सब चीज करता है वो व्यक्ति मातकाली की नजरों में अच्छा रहता है हमेशा और मातकाली उसके हर कदम उसके साथ खड़ी रहती है हर चीज में उसका साथ देती है चाहे अच्छा समय हो चाहे बुरा समय हो ठीक है तो ये गुड़ भी अगर आप लोगों के अंदर है तो माता काली ने सुयमा आपको चुना है भगत बनने के लिए और तीसरी बात ये है दोस्तों कि तीसरी बात जब ही आप अपने घर में पूजा पाट करते हो तो आप ये सोच के नहीं करते कि हम पूजा पाट कर रहे हैं तो हमें उसका फल मिलेगा ह कभी आपको अपनी पूजा पाट को इस समय नहीं सोचना चीए कि हम जो भी अपनी पूजा पाट कर रहे हैं इसका फल तो हमें ही मिलेगा और अच्छा ही फल मिलेगा ये फल सोच कर कभी मत करना क्यूंकि ये सब चीज आप लोग पहले ही सोच कर करो गए तो माता काली उस ब्यक्ति को चुनती भी नहीं है ना ही उसको फल देती है क्योंकि उसकी भावना को माता काली सुयम जान लेती है कि किस वजा से किस कारण मेरी पूजा पाट कर रहा है तो ये चीज कभी भी सोच कर आप लोग पूजा पाट मत करना आपको में एक बात बताओं बस साप अप मेदारी है कि माता काली की पूजा पाट करना ये सोच के जो वेक्ति करते हैं माता काली उनको पार लगाने में एक सेकिंड नहीं लगाती एक सेकिंड जी से कहते हैं अगर ये गुण आपके अंदर है तो आपको भगत बनने से कोई भी नहीं रोख सकता और जैसा माता काली आपके साथ चाहेगी अच्छा जब चाहेगी तो उसको भी गलत करने के लिए कोई भी नहीं रोख सकता इस बात का ध्यान नखना आप लोग ठीके और चोथा गुण ये है दोस्तों कि अपनी पूजापाट को continue करना और अपने टैम टेवल से सबी चीज को जो व्यक्ति करता ह पूजापाट अरातना अपने टैम टेवल का continue है टैम टेवल का पावंद है वो व्यक्ति मातकाली के लिए सबसे अच्छा होता है क्योंकि इस जगत में सबसे ज़्यादा important होता है टाइम टेवल यानि कि हम अपना टाइम अगर मातकाली को दे रहे हैं उनकी पूजापाट म हमें मिलेगा वो अच्छा ही मिलेगा आपको कभी वी यह सोच नहीं कि हम पूजापाट कर रहे हैं तो हमें कुछ फल मिलेगा यह सोच के कभी आपको पूजापाट नहीं करने बस आप अपनी महनत करते जाओ continue जैसा आपकी किस्मत में लिखा है वैसा आपका होगा उसे या फिर भगत लाइन में मुझे जाना है एक अच्छा भगत बनना है और जन कल्यान करना है यह एक व्यक्ति की सोच होती है और चाहत होती है और चोईस होती है कि मुझे भगत बनना है और मैं अपनी पूजा पाठ में दिल जान से अपनी सेवा पूजा पाठ करूँगा तब भगत बनने के लिए आपको बहुत सारी पूजा पाठ तपस्या करनी पड़ती है तब कहीं जाकर आप लोग एक अच्छे भगत बन पाते हो यह तो है नहीं कि आप लोगोंने कल सेवा करी और परसो भगत बन गए ऐसा कुछ तो है नहीं ठीक है भगत हमेशा वही वेक्ति बन भी नहीं सकते है भगत बनना इतनी असान बात नहीं है इसके लिए पूजा पाठ और उसके सासा सिद्धी साधना इतनी पूजा पाठ करनी पड़ती है कि बन्दा अपनी सेवा दिन राज्यो करता है वही व्यक्ति इस चीज में कामियाब होता है तो अब आप लोग एक अच्छे भगत बनना चाहते हो तो पहले यह गूण अपने अंदर पराप्त करो यानि कि अपने आपको चेंज करो यह गूण अपने अंदर लोग यह आपको लाने जरूरी है तबी आप भगत बन पाओगे ठीके दोस्तों मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है अब हम आप से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैमाकाली हर हर महादे में विंती करूंगी मातकाली से मातकाली आप सभी की सारी मनों कामने पूरी करें खुस रहें आप और खुस रहें आपका परिवार जैमातकी